Hello and welcome back to my channel. बात करने वाले इस वीडियो में kingfa science and technology India limited के बारे में। स्टॉक को देखोगे तो आज स्टॉक लगभग लगभग तेरह चौदह परसेंट के आसपास अप है और एक बढ़िया बढ़िया ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। इसमें एक और बढ़िया सा मूव हम लोगों को अभी भी एक्सपेक्टेड है कि अभी और अच्छे लेवल पर जाता हुआ देखने को स्टॉक मिल सकता है, क्योंकि जो तेजी आई है अगर हम एक महीने के अगर हम लोग देखें तो लगभग लगभग चौंतीस परसेंट स्टॉक ऑलरेडी उछल चुका है। तो क्या अब इस लेवल्स पे अभी भी इसमें पोटेंशियल बाकी है या स्टॉक अब करेक्ट होने के लेवल पे आ चुका है? तो सारी चीजें डिस्कस करेंगे फंडामेंटल, क्योंकि फंडामेंटल अल्टीमेटली है। छह महीने का अगर रिटर्न देखोगे तो सिक्सटी फाइव परसेंट के हैं, अगर अभी ईयर से देखोगे तो फोर्टी फोर परसेंट के हैं, एक साल के अगर रिटर्न देखोगे तो लगभग लगभग बढ़िया रिटर्न दिए, फिफ्टी परसेंट के रिटर्न ऑलरेडी स्टॉक ने दिए और एक बढ़िया ब्रेकआउट के साथ में फॉलोअप देखने को मिल रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कंपनी के फंडामेंटल से, उसके बाद देखेंगे इसके टेक्निकल्स को। तो स्टार्ट करेंगे फंडामेंटल से। तो फंडामेंटल देखोगे तो मार्केट कैप चार हजार चौहत्तर करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिलता है। स्टॉक पी पर नजर डालोगे तो थर्टी टू पॉइंट टू का है। आर ओ सी आर ओ ई बहुत अट्रैक्टिव है, थोड़ा सा आर ओ ई डाउन है अभी भी, क्योंकि इतना स्टॉक भागा नहीं, इतने प्रकार से आर ओ सी अच्छा है। चलिए इंडस्ट्री भी देखोगे थर्टी फाइव का है, तो स्टॉक देखा जाए तो अभी थोड़ा सा अंडर वैल्यूड है। प्रमोटर होल्डिंग बहुत साउंड है, सेवेंटी फाइव परसेंट के, वो सेबी के रूल के अकॉर्डिंग सेवेंटी फाइव परसेंट से ज्यादा नहीं हो सकती है पब्लिक होल्डिंग, ओ सॉरी प्रमोटर की होल्डिंग, तो वो ठीक है। डेट देखोगे तो कंपनी पर ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, सिर्फ बत्तीस करोड़ का डेट है, तो डेट फ्री भी कंसीडर कर सकते हैं। फ्री कैश फ्लो नेगेटिव में है, ये नेगेटिव पॉइंट भी है। इंट्रिंसिक वैल्यू देखोगे तो नौ सौ चौरासी रुपए की है, तो स्टॉक थोड़ा सा प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा है इंट्रिंसिक वैल्यू और बुक वैल्यू के अकॉर्डिंग। चलिए क्वार्टर वन के रिजल्ट और देख लेते हैं। अगर हम क्वार्टर वन के रिजल्ट देखते हैं तो अगर हम चार सौ सोलह करोड़ की इस बार सेल्स हुई और पिछले चार क्वार्टर देखोगे तो तीन सौ उनतालीस, तीन सौ इक्यावन, तीन सौ चौरानवे, चार सौ चार, चार सौ चौदह, तो लगातार जो सेल्स है वो अच्छे लेवल्स पे गई है। मतलब हमेशा एक पिछले सेल्स को बीट हमेशा किया है अभी तक पिछले पांच क्वार्टर्स में। और उसके बाद अगर मार्जिन देखेंगे तो मार्जिन भी लगभग इंटैक्ट है, पंद्रह, तेरह, दस, तेरह, चौदह मार्जिन भी इंटैक्ट है। अदर इनकम डेट है नहीं है, इंटरेस्ट फाइनेंस कॉस्ट वगैरह एक करोड़ दो करोड़ के आसपास अदर इनकम भी है। अब आ जाते हैं सीधे अपना नेट प्रॉफिट पे, जो कि कंपनी का अल्टीमेट गोल होता है। तो थर्टी फाइव करोड़ की यहाँ पर प्रॉफिट कमाया, तो यहाँ पर मार्जिन कम हो गए थे, इस वजह से थोड़ा सा प्रॉफिट में ड्रॉप देखने को मिला। अगेन मार्जिन कम हुए थे, इस वजह से प्रॉफिट में और ड्रॉप देखने को मिला। मार्जिन इंप्रूव हुए, प्रॉफिट अप हो गया, थर्टी फोर परसेंट का हो गया। और इस बार मार्जिन और अच्छे हुए तो प्रॉफिट भी बढ़ के थर्टी नाइन करोड़ का हो गया। तो पूरा खेल इस, इस समय मार्जिन का चल रहा है, मार्जिन थोड़े से डाउन हो जाते हैं तो प्रॉफिट भी डाउन हो जाता है। बाकी अभी भी देखोगे तो ईपीएस काफी अच्छा है, सारी चीजें बहुत साउंड देखने को लग रही हैं।
बैलेंस शीट देखोगे अगर कंपनी की तो सिर्फ इक्विटी कैपिटल देखोगे तो सिर्फ 12 करोड़ का है। इसी वजह से जो मार्केट कैप देखने को मिलता है 4000 करोड़ का देखने को मिलता है और और कंपनी का प्राइस देखोगे तो 3000 रुपए के ऊपर है। तो इसका बेसिकली कारण क्या है, क्योंकि कम मार्केट में ज्यादा शेयर अवेलेबल नहीं है, इक्विटी कैपिटल सिर्फ 12 करोड़ की यहाँ पर देखने को मिलती है। रिजर्व देखोगे तो 576 करोड़ के हैं, काफी अच्छे हैं। डेट कंप्लीट डेट फ्री है, कोई ऐसा इशू देखने को नहीं लग रहा है। प्रमोटर की होल्डिंग देखोगे तो एफआईआई का अच्छा स्टेक है यहाँ पे, आ, बाकी का प्रमोटर्स के पास है 75%, लगभग साढ़े छह परसेंट के आसपास एफआईआई का है, रेस्ट ऑफ अमाउंट पब्लिक के पास देखने को मिलता है 18%। क्या पब्लिक में कोई है तो यहाँ पर भी देखोगे तो मुकुल महावीर अग्रवाल सर का नाम आता है, वो लगभग ढाई परसेंट का स्टेक होल्ड करते हैं। बाकी का अगर देखा जाए पन्नालाल भंसाली का नाम है, एक पर, वन परसेंट का है, और इनका भी वी के राज, वी राजकुमारी का है, तो इनका भी देखोगे तो लगभग एक परसेंट का स्टेक इनके पास भी है। तो मोटा मोटी देखोगे तो चार परसेंट, तो लगभग लगभग मार्केट में इनके चौदह परसेंट के आसपास का शेयर मतलब फ्री फ्लोट मार्केट में हम लोगों को देखने को मिलता है। तो ये हो गए ओवरऑल फंडामेंटल स्ट्रक्चर किस प्रकार का है कंपनी का। अगर इसके रिगार्डिंग अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अब देख लेते हैं टेक्निकल्स पे। टेक्निकली देखोगे तो स्टॉक बहुत साउंड दिख रहा है। अगर यहाँ पर देखोगे तो एक ये प्रीवियस रेजिस्टेंस का लेवल था, आ, ये देखिए ये प्रीवियस एक रेजिस्टेंस का लेवल था जो कि ब्रेक नहीं हो रहा था स्टॉक से। अगर यहाँ पे थोड़ा सा कुछ, थोड़ा सा ये ऊपर अभी ब्रेक बनी हुई है, बिल्कुल परफेक्ट, बिल्कुल। अब देखोगे तो यहाँ पर एक रेड कैंडल डेवलप हो गई थी, वॉल्यूम जो आए थे वो बैक निकल गए थे, वापस से एक बढ़िया मूव देखने को मिला और अब भी वापस से एक और तगड़ा मूव हम लोगों को देखने को मिला। तो फॉलो अप काफी स्ट्रांग है, तो इसके लिए कुछ ज्यादा नहीं करना है। हमेशा देखोगे जैसे यहाँ पर हाई लगाया था तो बाद में अगर देखोगे तो हल्की सी रिटेस्टिंग हुई थी यहाँ पर भी, अगर देखा जाए तो एक ये रेजिस्टेंस का लेवल था, सपोर्ट का लेवल था। तो अब वापस से अगर सपोर्ट का लेवल देखोगे तो इस स्टॉक में निकल के आएगा लगभग तीन हजार रुपए के आसपास निकल के आएगा। तो तीन हजार रुपए के लेवल काफी अच्छा देखने को लग रहा है और यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन भी अच्छी खासी अगर हम देखें तो बनाई जा सकती है। इस ट्रेंड लाइन को अपन लोग स्टॉप लॉस के साथ में ट्रेल कर सकते हैं और अगर किसी ने नीचे वगैरह ले रखा है तो उसको, उसको सबसे अच्छा है कि इस ट्रेंड लाइन के साथ में वो अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकता है। तो अभी फिलहाल के लिए अगर हम सपोर्ट देखें तो यहाँ पर बने थे मल्टीपल इनसाइड बार, देखोगे तो इनसाइड बार यहाँ पर अच्छे खासे बने हुए थे और उसका देखोगे तो यहाँ पर आप ब्रेकआउट निकल आके आ गया है। तो ब्रेकआउट क्या करेंगे, अगर स्टॉप लॉस देखोगे सत्ताईस सौ अस्सी रुपए का आ रहा है और अगर इस ट्रेंड लाइन के हिसाब से देखोगे तो स्टॉप लॉस कुछ तीन हजार रुपए के अब नीचे निकल के आएगा, जो कि समथिंग समथिंग हम लोग उनतीस सौ रुपए के आसपास पे देख सकते हैं।
तो आप लोगों का इसके रिगार्डिंग क्या व्यूज है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, क्योंकि वॉल्यूम अच्छे आ रहे हैं, ब्रेकआउट काफी अच्छा है, लेकिन अब भी अगर देखोगे तो इस, इस लेवल पे आ, थोड़ा सा रिस्क रिवॉर्ड अच्छा देखने को नहीं मिला इनसाइड बार के, क्योंकि अगर क्लोजिंग कुछ इकतीस सौ रुपए के आसपास होती मतलब, उम, तो स्टॉक बेटर था 50% के आसपास पे, अगर इकतीस सौ रुपए तीन हजार रुपए तो ये लेवल तो ठीक लग रहा है, लेकिन इन लेवलों पे स्टॉक थोड़ा सा मुझे महंगा लग रहा है। अगर एक डिप आती है और कुछ स्टॉक वापस से तीन हजार इकतीस सौ के लेवल्स पे आता है तो वो एक अच्छा सपोर्ट जो सपोर्ट जोन बनेगा और वहां से एक वापस से एक रे-, एक तेजी हम लोगों को देखने को मिल सकती है। और वहां पर अगर कोई हैमर वगैरह बनता है, नीचे से प्राइस वापस से आती है, कोई बुलिश कैंडल बनती है, तो मुझे लग रहा है कि एक अच्छी तेजी वापस से देखने को मिलेगी और बड़े आराम से ये स्टॉक चार हजार रुपए के लेवल्स पर जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो अपना व्यूज जरूर शेयर करिए और किसी भी investment से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियोस में, तब तक के लिए धन्यवाद।